प्यारे विद्यार्थियों, आप ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं, नैनीताल का, जो कि 28 तारीख को हुआ है, 28 ग्यारह को, 28 नवंबर को ये पेपर हुआ है। तो चलिए इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारा डिमांड आ रहा था कि सर क्वेश्चन पेपर्स जैसे भी हैं पहले अपलोड कर दीजिए, बाद में सोल्यूशन बता देना। तो यहाँ पे ये गद्यांश है, जीवन रथ के सुचारू संचलन के लिए उनके दो चक्रों का सुदृढ़ होना आवश्यक है। इस तरह से ये आपका पैसेज दिया गया है और इसके क्वेश्चंस जो हैं, आप इस पैसेज को आराम से यहाँ पे इस तरह से आप पॉज करके पूरा का पूरा पैसेज पढ़ सकते हैं। इसमें पहला जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है मानव जीवन की गाड़ी किन स्थितियों में रुक जाती है। ये आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया है मानव जीवन में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ कुछ मिटे हुए वर्ड है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, मानव है, मानव जीवन में। इसके बाद में ख पार्ट है, विकासशील देशों के लोग किन मामलों में किन के पीछे हैं, ये आपको बताना है। और किस देश के पुरुष नारी को ही सतत श्रम नीरत कर देता है और क्यों। उसके बाद में इक्कीसवीं सदी किससे क्या मांग रही है, ये आपको बताना है। उपयुक्त गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर आपको 200 शब्दों में निबंध लिखना है, जिसमें राष्ट्र के निर्माण में नारी का योगदान, कोरोना वायरस, जीवन में अनुशासन का महत्व और पर्यावरण सुरक्षा। इसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर देने हैं। जनसंचार का सबसे नया माध्यम क्या है? यहाँ पे आपको तीन चीज़ें हैं, तो तीनों चीज़ों में से आंसर जो हो जाएगा इंटरनेट। उसके बाद में निम्नलिखित में एक पत्रिका है अमर उजाला, इंडिया टुडे और दैनिक जागरण। यहाँ पे पत्रिका है तो आपकी जो दैनिक जागरण है ये आपकी पत्रिका है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपका इंडिया टुडे आपकी पत्रिका है, सॉरी। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपका पूछा गया है समाचार पत्र का सबसे महत्वपूर्ण पृष्ठ जो है वो क्या कहलाता है। इसके बाद में समाचार किसे कहते हैं ये आपको बताना है। नेक्स्ट जो है इसमें ड संचार के प्रमुख माध्यम कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। चौथा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया मोबाइल बिन सूना विषय पर सब सूना, मोबाइल बिन सब सूना विषय पर 150 शब्दों में आपको आलेख लिखना है। पांचवा क्वेश्चन है निम्नलिखित काव्यांश को पढ़ने के बाद में प्रश्नों के उत्तर देने हैं, जो कि एक काव्यांश है उसको पढ़ने के बाद में पहला प्रश्न बताना है। उपयुक्त पद्यांश के आधार पर बताइए कि सहोदर भाई का विछोड़ अन्य के विछोड़ से किस प्रकार भिन्न है। और दूसरा है इसमें राम लक्ष्मण के बिना अपने जीवन की तुलना किससे और किस रूप में करते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे जो जड़ देव जियावे मोही का आशय जो है आपको बताना है। और छठा क्वेश्चन है काव्यांश को पढ़ करके दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है, तो पहले ये काव्यांश पढ़ना है और उसके बाद में इसके प्रश्नों के जो है आपको उत्तर देने हैं। तो इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं तो इसमें क पार्ट में पूछा गया इस काव्यांश में कवि ने किसके प्रति संवेदना व्यक्त की है और ख पार्ट में इस काव्यांश में एक पंक्ति कोष्टक में क्यों रखी गई है, ये आपको बताना है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सातवां, इसमें पूछा गया आपसे किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। तो यहाँ पर है इस कविता के बहाने बताइए कि सब घर एक कर देने के क्या माने हैं। ये क्वेश्चन मैंने जो अभी अपलोड किया था उसमें भी आ चुका है। ज़िंदगी में जो कुछ भी है वो सहज स्वीकारा है कवि ने, इस कथन कवि के इस कथन को संक्षेप में आपको व्याख्यात करना है। उसके बाद में ग पाठ है, कविता के किन उपमानों को देखकर यह कहा जा सकता है कि कविता गाँव की सुबह और गतिशील शब्द चित्र है। उसके बाद में आपका निम्नलिखित गद्यांश को पढ़ने करके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सेवक धर्म में हनुमान जी से स्पर्धा करने वाली भक्तिन किसकी अंजना पुत्री न होकर, किसी अंजना पुत्री न होकर एक अमान्य गोपिका की कहा, कन्या है। इस तरह से ये आपको गद्यांश को पहले पढ़ना है और पढ़ने के बाद में इसका आंसर देने हैं। आपके बुक से है ये गद्यांश, आपको अच्छी तरह से देखने में लग रहा है कि ये आपके बुक से लिया गया है। इसमें पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है, भक्तिन को सेवक धर्म में हनुमान जी की स्पर्धा करने वाली कहने की लेखिका का क्या अभिप्राय है। ग है, ख पार्ट है, भक्तिन का नाम क्या है और वह किसकी पुत्री है। इसके बाद ख पार्ट जो है इसमें ग पार्ट, इसमें पूछा गया लेखिका के कथानुसार नामों के विरोधाभास को स्पष्ट आपको करना है। नौवां क्वेश्चन है, निम्न में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। बाजार का जादू चढ़ने और उतरने पर मनुष्य का क्या क्या असर पड़ता है ये बताना है। जीजी ने इंदर सेना पर पानी फेंकने जाने को किस तरह सही ठहराया है। और ग पार्ट है, नमक की पुड़िया ले जाने के संबंध में सफिया के मन में कौन सा द्वंद्व चल रहा था। उसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन की देखते हैं। तो दसवां क्वेश्चन जो इसमें पूछा गया, निम्न में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर देना है। सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर बताइए कि यशोधर बाबू अपने कमरे की संपन्नता में भी उदास और निराश क्यों थे। ये भी क्वेश्चन जो दूसरा सेट मैंने डाला है, दूसरे आपके जिले में हुआ है उसमें आया हुआ है। ख पार्ट है आपका यशोधर बाबू के चरित्र की विशेषताएं आपको बतानी है और स्वयं कविता रच लेने का आत्मविश्वास लेखक के मन में कैसे पैदा, पैदा हुआ ये भी आपको बताना है। ग्यारहवा है, जूझ कहानी के आधार पर बताइए कि कथा के नायक के व्यक्तित्व पर सर्वाधिक प्रभाव किसका पड़ा और किस रूप में। अथवा पार्ट में है, जूझ के आधार पर बताइए कि बहुत दिनों से घर पर बैठे लेखक पुनः पाठशाला कैसे पहुंचा। उसके बाद में आपका ब पार्ट जो है इसमें आपको निम्नलिखित गद्यांश को पढ़ना है। इसके बाद में प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे आपका संस्कृत पाठ शुरू हो जाता है। संस्कृत के यहाँ पे आपका पद्यांश इसको पढ़ लेना। इसमें क, ख और ग तीन तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। इनमें तीनों में से आपको पूर्ण वाक्य उत्तर देने हैं। उसके बाद में आते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पे। तेरह नंबर जो है श्लोक आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद में पूर्ण वाक्य उत्तर देने हैं, जिसमें क, ख और ख, ग तीन क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। इसके बाद में आपको नीचे दिए गए प्रश्नों के में से किसी पांच के उत्तर देने हैं, जिसमें क पार्ट, ख पार्ट, ग, ख, अंगड़ा, च, छ और ज, यानी कि लगभग आठ प्रश्न दिए गए हैं और जिसमें केवल आपको पाँच करने हैं, जिसमें आपको दस नंबर मिल जाएंगे। तो आप इनमें कर सकते हैं। यहाँ पर जो है संस्कृत भाषा में रचना करनी है। दिवाकर, फलम, ददती, पुष्पाणी, तीव्रम, प्रहति और मेघा, इस तरह से दिया गया है। और सोलवा जो है आपका क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है समास करके विग्रह लिखना है, जिसमें पिता, माता पितरों और महापुरुष है। इसमें लता के तृतीय विभक्ति और एक वचन का रूप लिखना है, कारक बताना है नेत्रेण का अथवा रामाय का। उसके बाद में गम धातु के प्रथम बहुवचन का रूप आपको बताना है, संधि करना है चंद्र प्लस उदय का, या फिर आप यदि प्लस अपी का कर सकते हैं।
और अथवा में आप करना चाहें तो ये प्रश्न भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से ये आपका हिंदी का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर जो आपने देखा, बहुत सारे जो मैंने पेपर डाले हैं, सभी ज़िलों में क्वेश्चन कॉमन्स हैं। अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको पता होगा, अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं तो आपको नहीं पता चलेगा। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन पेपर्स है, आप इसी तरह से अपने क्वेश्चन पेपर को भी हमारे WhatsApp number eight four six nine zero double two five six eight, ये व्हाट्सएप नंबर है। इस व्हाट्सएप नंबर पे आप अपने क्वेश्चन पेपर को सॉल्यूशन के लिए भेज सकते हैं, सॉल्यूशंस बना दिए जाएंगे। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। Thank you very much, have a good day. और अपने एग्जाम्स की तैयारी बेटर से बेटर तरीके से करें और इन एग्जाम पेपर्स को ज़रूर सॉल्व करें और इसको मैं सॉल्व करवा दूंगा। अभी समय अनुसार आपकी रिक्वेस्ट के अनुसार मेरे को ये पेपर्स अपलोड करने पड़े, नहीं तो मैं इनके सॉल्यूशंस के साथ ही थोड़ा सा समय लगता लेकिन अपलोड कर देता, लेकिन आपके परीक्षा चलने की वजह से ये सारे पेपर्स डालने पड़ रहे हैं और आने वाले समय में इसको अपलोड कर दिया जाएगा विद सॉल्यूशन। और आपके जो मेन एग्जाम होंगे उनमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अर्धवार्षिक में देखने को मिल रहे हैं वो आपको आगे भी देखने को मिलेंगे। Thank you very much, have a good day.